हेवाड़े सब्सक्राइब आपको दिखाने माला हूँ कि यहाँ पर Realme XT में आप notification LED का feature यहाँ पर कैसे पास सकते हो तो जैसे कि आपको पता है notification LED बहुत ही एक useful feature है in mobiles में तो जैसे कि आपको पता है यहाँ पर जो modern smartphones है जैसे कि यह Realme XT यहाँ पर आपको एक छोटी से nose देखने हो मिलती है और जो companies है यहाँ पर जो bezels है वो बहुत ही कम रखते है तो इसके कारण यहाँ पर आपको notification LED का support इन mobiles में नहीं देखने को मिलता तो अब इससे वीडियो में मैं आपको बताने माला हूँ कि आप Realme XT या फिर कोई भी smartphone हो जिसमें आपको notification LED का support नहीं मिलता उसमें आप notification LED को कैसे आपको इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना होगा प्ले स्टोर में यहाँ पर आपको सर्च करना पड़ेगा नोटिफाइबड़ी एप को जैसे कि आप देख सकते हो यह जो पहला सेजेशन है जहाँ पर लिखा है नोटिफाइबड़ी AMOLED Notification Light इस एप को आपको डाउनलोड कर लेना है यह जो एप यहाँ पर आप देख रहे हो यह application का interface यहाँ पर बहुत सारे applications के नाम लिखे हुए है यहाँ पर आपको सारे applications का नाम आपको देखने को मिलगा जो भी अपने इंस्ट्रॉल किये है अपने mobile पर तो जिन जिन आप का यहाँ पर आपको notification चाहिए उनको आप select कर दो याप फिर यहाँ पर से enable कर सकते हो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने बहुत सारे app पहले से ही enable करके रखे है इस application में तो जैसे ही मुझे इन application का notification यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर जो notification LED है वो activate हो जाती है और मुझे पता चलता है कि यहाँ पर कोई notification इन app में से आया है यहाँ पर इस app के settings में आपको बहुत सारे customization feature यहाँ पर देखने को मिलता है जैसे कि आप यहाँ पर blink interval लगा सकते हो यहाँ पर LED animation जो है वो भी लगा सकते हो उसका timing जो है LED notification का वो भी यहाँ पर आप set कर सकते हो इस settings में तो जैसे कि आप देख सकते हो इस application के setting में यहाँ पर हमें minimum battery limit का option मिल जाता है इसमें आप battery percentage जैसे भी आप set करोगे यहाँ पर 20 या फिर 30% पर तो जैसी आपकी battery जो है वो 20 या फिर 30% पर आ जाएगी जो notification LED है वो अपने आपी disable हो जाएगी और आपी जो battery है वो यहाँ पर save हो जाएगी उसके आलावाइस application में आप जो LED notification का brightness है वो भी set कर सकते हो X और Y के और इन X और Y के coordinates को अगर आप परावस सेट करोगे तो आपकी जो LED notification है वो आप किसी भी जगह पर आपको चाहिए उदार आप उसको रख सकते हो तो जैसे कि आप देख सकते हो इसी settings में यहाँ पर मैंने X coordinate जो है वो 420 पे रखा है और जो Y coordinate है वो यहाँ पर मैंने 15 पे रखा है तो जैसे ही मैं यहाँ पर test का button दवा देता हूँ आप देख सकते हो यहाँ पर जो LED notification है वो यहाँ पर blink होना चालू कर देती है यहाँ पर आपको इस application में missed call को notification भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो इसको जैसे आप enable करते हो तो जैसे ही आपको कोई missed call आ जाता है यहाँ पर जो LED notification है वो यहाँ पर blink करना start कर देगी तो इस application की सबसे बड़िया बात यह है कि आप individual application के notification color को भी change कर सकते हो तो जैसके आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने click bus को select किया है और मुझे अगर इसकी notification LED का color बदलना है तो यहाँ पर से मैं कौनसा भी color यहाँ पर रख सकता हूँ और यहाँ पर जो confirm का button है उसको दबाने से वो LED का color यहाँ पर जो है वो set हो जाएगा एक particular application के लिए तो यह बहुत ही एक बड़िया यहाँ पर feature है इस application का तो बस आपको चाहिए वैसे आप इस application को set कर सकते हो और जो LED notification है वो आपकी mobile में चालू हो जाएगी और जैसे ही आपको कोई notification या फिर missed call आता है आपकी mobile पर तो यह जो notification LED है वो यहाँ पर blink करना चालू कर देगी तो मुझे यकिन है यहाँ पर यह जो वीडियो है आपको useful लगा होगा तो यह जो notification LED का feature है वो बहुती cool और बहुती useful आपको मिलता है जैसे कि आपको मैंने इस वीडियो में बताया वो सारे के सारे स्टेप्स आप फॉलो करोगे तो आपको भी आपकी mobile में यहाँ पर notification LED का support यहाँ पर मिल जाएगा तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगियो तो जवरी श्रेट को लाइक कीजिए शेर कीजिए वीडियो अपने दोस्ते के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चनल टेकीब्रो को क्योंकि हम एसे ही बड़ी आपने अटेक मिलेटेट वीडियो तो आपके लिए लि